ट्वास का क्या आर्थ होता है यह आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं ट्वास जो है वो लंबाई मापने की एक यूनिट हुआ करती थी यानि कि भारत में भी पहले आपने देखा होगा कि जो दूरी को कोस में ना पा जाता था एक कोस दो कोस तो एक कोस की जो दूरी होती जिसे twice कहा जाता था और twice की spelling होती है t-o-i-s-e twice तो twice का जो है आजकल इस्तेमाल नहीं किया जाता है ये पहले पुराने जमाने में इसका इस्तेमाल किया जाता था और इसकी जो दूरी है वो लगभग 1.949 मेटर होती थी यानि कि 1.949 मेटर की जो दूरी है या छे दश्मलव तीन नो चार फीट की जो दूरी होती है उसको लगभग एक ट्वास कहा जाता था यानि कि the term ट्वास is an archaic unit of measurement used in France and other parts of Europe it is derived from the Latin word tensum and meaning stretched यह tensum word से लिया गया एक word है जो Europe और France में use होने वाली एक पुरानी unit थी जो लंबाइन आपने के लिए इस्तिमाल किये जाती थी और जो यह word है यह tensum से लिया गया है जिसका मतलब होता है stretched दवास is primarily used to measure lengths or distances especially in construction and land surveying यानि कि land survey और construction में इस unit का जो है मुख्य रूप से इस्तिमाल किया जाता था यानि कि region और historical context में यह बदल सकता है यानि कि राजस्तान में एक बीगे का अलग मतलब होता है यानि कि जो एक बीगा है वो जगे बराबर नहीं होती हर्याना यूपी या अगर हम राजस्तान की बात करें तो उसी तरीके से जो ट्वास भी है वो एक local unit थी तो वो अलग-अलग जगों पर उसकी दूरी भी अलग-अलग हो जाती थी अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतो बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें